Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्रांस से आई एक गुड न्यूज़ के बारे में, मतलब फ्रांस से आए एक वीज़े के बारे में हम बात करेंगे। वैसे ओवरऑल बात की जाए तो पिछला हफ्ता जो था वो दिल्ली से अच्छा नहीं गया, दिल्ली से कोई खास नहीं गया। बॉम्बे से अच्छी खबर आई और कोलकाता से अच्छी खबर आई। तो मुझे एक ऐसी खबर लगी कि एक ऐसी स्टोरी जो आपके साथ में शेयर की जाए, जो बहुत सारे लोग ऐसे ही डाउट्स में रहते हैं कि अप्लाई करके देखा जाए या ना देखा जाए। तो मैं आपको बता दूं, स्टूडेंट प्रोफाइल वाली जो होती है ना कि कहीं का वीज़ा हो जाए और उसके बाद में वो कहीं ट्रैवल करना चाह रहे हैं, इनडायरेक्ट रूट से वो उस कंट्री में पहुंचना चाह रहे हैं जहां का उनके पास वीज़ा है, लेकिन वो बहुत डाउट्स में रहते हैं कि किया जाए या नहीं देंगे, या वहां पहुंच के वहां से अप्लाई करके ट्रैवल किया जाए। तो मैं आपको एक ऐसी स्टोरी के बारे में बताता हूं जो है कोलकाता से। कोलकाता से ये वीज़ा जो है वो अप्रूव्ड हुआ और कितने दिन लगे Visa approved होने में, कितने दिन लगे। आज वीज़ा जो है वो फाइल किया गया और परसों मॉर्निंग को, मतलब परसों मॉर्निंग को जो इनका पासपोर्ट है वो मिल गया। अगर इनकी प्रोफाइल की बात करूं तो ये मेल हैं, 26 साल इनकी एज है, इनके पास कनाडा का स्टडी वीज़ा है। कनाडा का स्टडी वीज़ा इनके पास तब से है जब कनाडा डायरेक्ट फ्लाइट से आप नहीं जा सकते थे, आप इनडायरेक्ट रूट से कनाडा जा सकते थे, डायरेक्ट रूट से नहीं जा सकते थे। तब से इनके पास वीज़ा है और उन्होंने तब मुझे कॉल किया था कि सर मैं इनडायरेक्ट रूट में एक ऐसी कंट्री को ऐड करना चाह रहा हूँ कि जिस जिसमें मेरा ट्रैवल भी हो जाए। तो फिर उन्होंने उसमें फ्रांस को ऐड किया, फ्रांस और जर्मनी की आइटनरी बनाई थी बारह तेरह दिनों की। फ्रांस को इन्होंने ऐड किया था और फ्रांस का जो वीज़ा है वो इनको मिला। इनकी एज है 26 साल, कोलकाता से हैं। ये एमएनसी में सॉफ्टवेयर टेस्ट एनालिस्ट हैं, मतलब जॉब करते थे Canada visa लेने से पहले तक ये जॉब कर रहे थे, अभी तो उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। इनकी अगर सैलरी की बात की जाए पचास हज़ार रुपये हैं। ऐसी सैलरी पे कई बार फ्रेश पासपोर्ट पे कनाडा का वीज़ा लगा है या नहीं लगा है, कई बार फ्रेश पासपोर्ट पे भी वीज़ा आ जाता है। अगर आप लास्ट में देखेंगे तो आप कहेंगे ओवरऑल प्रोफाइल जो है वो ठीक है। अभी कहीं कहीं पॉइंट पे आपको लगेगा कि ये प्रोफाइल तो बहुत स्ट्रांग है, ऐसी प्रोफाइल पे तो बिल्कुल वीज़ा आ सकता है, आ सकता है, लेकिन हमने बहुत बार देखा है, मैं आपको 10 प्रोफाइल ऐसी दिखा सकता हूं जो ऐसी 10 प्रोफाइल जो है वो दिल्ली से रिफ्यूज्ड हुई है, लेकिन इनको ऐसी प्रोफाइल पे जब इनके पास स्टडी वीज़ा है कनाडा का, इनको वीज़ा जो है वो फ्रांस का अप्रूव्ड हुआ। अब मैं इनकी बताता हूं आपको कि इनकी प्रोफाइल कैसी है। एज है 26, कनाडा का स्टडी वीज़ा है, अभी उस पर ट्रैवल नहीं किया है। अभी तो कनाडा जो है वो आप डायरेक्ट फ्लाइट से जा सकते हैं। जब इन्होंने ये पूरा अपना प्लान बनाया था फ्रांस का, तब कनाडा डायरेक्ट फ्लाइट से नहीं जा सकते थे। फ्रेश पासपोर्ट है, कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है।
मेन पर्पस जो फ्रांस को विजिट करना है, फ्रांस और जर्मनी को 12 दिनों के लिए, और उसके बाद में वहीं से इन्होंने कनाडा के लिए चले जाना है। मंथली सैलरी जो है वो पचास हज़ार थी जब तक इन्होंने रिज़ाइन नहीं किया था। एमएनसी में काम करते हैं सॉफ्टवेयर टेस्ट एनालिस्ट के तौर पे। लास्ट तीन महीने की इन्होंने सैलरी स्लिप दिखाई थी और इस साल का फॉर्म 16 और आईटीआर इनके पास है चार लाख तीस हज़ार की और अपने इनके सेविंग अकाउंट में पाँच लाख रुपए हैं। कंफर्म्ड एयर टिकट दिखाई थी इन्होंने यहाँ से फ्रांस, फ्रांस से जर्मनी और जर्मनी से कनाडा के लिए। कंफर्म्ड कंफर्म्ड ही होटल से इनके होटल रिजर्वेशन जो थे फ्रांस और जर्मनी में कंफर्म्ड ही थे। कवर लेटर जो है इनका, जो कवर लेटर है इनका वो था दो पेज में, दो पेज में कवर लेटर था, मतलब कि, और दोनों पेज ऐसे थे कि कहीं स्पेस बिल्कुल नहीं था। दो पेज फुल कवर लेटर के साथ में थे, जैसे स्टेटमेंट ऑफ पर्पस हम स्टडी वीजा में लगाते हैं, इन्होंने वैसा ही statement of purpose cover letter जो है वो फ्रांस को दिया था। और इन्होंने इंश्योरेंस करा रखा था, पूरे ट्रैवल इंश्योरेंस लगाया था साथ में, और डेट वाइज डेट वाइज जो है वो आइटनरी लगाई थी। और इसके साथ में इन्होंने पेरेंट्स का सपोर्ट में पेरेंट्स की बैंक स्टेटमेंट लगाई थी। पेरेंट्स को इन्होंने दिखाया था कि वो भी स्पॉन्सर कर रहे हैं इस ट्रिप को, पार्शियली, पार्शियल तरीके से ये स्पॉन्सर कर रहे हैं, मतलब आधे आधा ये करेंगे और आधा पेरेंट्स करेंगे। अगर इन्हें ज़रूरत पड़ी तो ये पेरेंट्स से पैसे ले लेंगे। पेरेंट्स की इनकी आईटीआर थी और पेरेंट्स के अकाउंट में नौ लाख रुपए थे। तो कुछ ऐसी ये इनकी प्रोफाइल है। अब अगर बात करूं तो ये एनओसी नहीं लेकर गए, सैलरी स्लिप, आईटीआर ये सब कुछ लेकर गए फॉर्म 16। तो वीएफएस सेंटर में इनसे पूछा गया कि फिर आपकी एनओसी कहाँ है, तो इन्होंने कहा मैंने तो रिजाइन कर दिया है ना कंपनी को। तो उन्होंने कहा कि आप रिजाइन का स्क्रीनशॉट जो है उसकी कॉपी लगाइए। तो उन्होंने उस रिजाइन किए हुए ए, मेल या ईमेल की इन्होंने कॉपी लगाई थी, स्क्रीनशॉट की कॉपी लगाई थी। तो ये इनकी प्रोफाइल है। क्योंकि मैं ये प्रोफाइल क्यों आज डिस्कस कर रहा हूं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी प्रोफाइल हैं जो मैंने दिल्ली में स्टार्टिंग में मैंने रिफ्यूज्ड होती देखी हैं, अलग अलग कंट्रीज से, स्विट्जरलैंड, फ्रांस और अलग अलग कंट्रीज से मैंने रिफ्यूज्ड होती देखी हैं। तो ये ऐसी प्रोफाइल मैंने इसलिए डिस्कस की कि ये एक पावर देती है दूसरे लोगों को, दूसरे लोगों को टाइम देती है सोचने का कि आप ऐसा भी कर सकते हैं। अगर आप कहीं हायर स्टडी के लिए जा रहे हैं और आपके पास कोई बहुत बड़ी जॉब नहीं है तो आप अपने प्लान को जो है वो इनडायरेक्ट वे से चूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो बिल्कुल कर सकते हैं, ऐसे आप प्लान बना सकते हैं। अदरवाइज़ आप वहाँ जाके दो चार महीने के बाद में अगर कहीं ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं, वहीं से आप वीज़ा ले सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।